शिरिगुरु अर्जन देव जी दा जनम 1538 इश्वी नू शिरिगुरु रामदा जी दे कार माता पाणी जी दे कुखो गोविंदवाल जी ला तरंतारन विखे होया। सुरत संभालन तो ही आपने पिता शिरिगुरु रामदा जी नू पिता करके नहीं बलके गुरु रूप जानके उन्हां दी आग्यादा पालन कीता। नियत शुरु तो ही गुरु गद्दी ते सी। पृथी जन्द ने गुरु साहिब जी कोल आउन वाली कार पेट अते लंगर परभंद आपने कोल रख्या सी। शीरी गुरु रामदास जी देताए देपुद पराशीरी सहारी मल ने गुरु साहिब जी नू उस देपुद देवेवा ते लाहोर आउन लेई सद्दा देता। गुरु साहिब जी उस समय उसारी दे कमा वीच रुज्य होए सन। सो उन्हा ने पृथी चंद नू जान लेई किया। परन्तु उह माईक परभंद छड के जान लेई दिलो चावान नहीं सी। सो उस ने ना कर दिती। मसंदा वीच वी उस दा चंगा असर रसुक सी। फिर गुरु साहिब जी ने मादेव नू जान लेई किया। परन्तु उह वी कर तक होन कारण ना कर गया। जदो गुरु साहिब जी ने आपने छोटे पुतर अरजन नू जान दा हुकम किता ता आप गुरु हुकम मान के लहोर चले गे। शिरी गुरु रामदाजी ने नाली भी केहा कि उत्थे आप सिखी दा परचार करो। अते जदो तक असी ना बुलाईया तुसा नहीं आउना। काफी दिन गुजरन तो बाद भी जदो सुनेहा नहीं आया ता आपने अरज लिखी पे जी की साड़ा मन गुरु दर्शना ले लोचदा है पर गुरु रामदाजी वनों कोई सुनेहा नहीं गया। आप गुरु हुकम अनुसार विछोड़ा चली गए फिर आप जी ने दूसरी अरज लिखी पे जीते फिर दीजी। परन्तु यह सारी कोशिशा ऐसफल साबत होयां क्योंकि पृति चंद ने छोटे प्राबाबा अरजन जी दी अरज गुरु साहिब जी तक पहुंचन ही न जदो गुरु साहिब जी ने अरज पढ़ी ता चोथी अरज पढ़ के पुछा कि पहलियां तीन अरजा जो अरजन जी ने पेजिया हन उह कि थे हन जदो गुरु रामदा जी नु पता लगया कि पिर्थिये पास तिन्य अरज पेजिया हन ता आप उस उपर बहुत नराज ह आंत गुरु रामदाजी ने प्रिख्या पूरी हुई, समझ बाबा पुड़ा जीनु लाहोर पेज के आप जीनु साध पेज जिया। पूरी गुरु रामदाजी ने पृथिये दोवारा किते विविरोध ता अते दवेश पावनानों मुख रख देया, उस दाना मीना रख्या। अते आग्या किती की उह साडे मथे ना लग्ये। पिर्थिया आपने आपनो गुरु अखवाओं लग पया, अते संगता नो पुचला के कार पेटा वसूल लेंदा, अते परशादा छकन लेई उना नो गुरु के लंगर पेज दिया करे, गुरु अर्जन साहिब ने इस वदिकी नो शांती नल जरिया, आप जीदा आनंद कारच, पिंड मउ, तेहसील, फिलोर दे वसनिक, पाई संगत, राय जी दी सपुतरी बीबी गंगा जी नल होया, पिर्थिये दिया चलाकिया कारण गुरु साहिब जी अते माता गंगा जी नो केई बार पुन्ने छोलें उते ही गुजारा करना पेंदा, अ पाई गुर्दाज जी ते बाबा बुड़ा जी पीपली साहिब दे स्थान ते बैटके उस रस्टे तो आ रही है संगता नो पिर्थे दिया चला तो सुचेत करन लगे, बोर मुखी सिखा नो पाई गुर्दाज जी ने थान थाक संगता नो सुचेत करन ले पेजिया, पाई शिरी अमरिसर साहिब जी तो नजदीक दी पिंड गुरु की वडाली ले गए, एते ही शिरी गुरु हर गोबिंद साहिब जी दा जनम 1595 इश्वी नो बाबा बुड़ा जी दे वर सदका होया, पिर्थे दे उस दी पतनी नो इस दा बहुत दुख होया, पिर्थे दे बाल हर कोबिंद जी नो मरवाऊं दे बहुत यतन किती, पर अकाल पुरुख ने उना दी हाथ दे के रख्या किती, गुरु साहिब जी ने पिर्थे दियां अजहियां कोजियां चालां दा गुसा नहीं किता, पिर्थे ने अकबर बाशा दे दरबार विज वी शिकायत किती परन्तु उत्थे वी उसनों मूदी खानी पे, फिर उसने वड़ी दे के फोजदार सुलही खान नालराल के शिरी गुरु अर्जन साहिब जी नों कैद करन अते गुरु गद्धी ते काबज होन दी वियोत कडी, सूली खान पिर्थे दा पठा पेखदे समय कोडे दे ते प इकन कारण पठे पठे वीच डिग पया, पते साड के मर गया, पिर्थे फिर वी आपनियां कोजियां चाला तो बाजन आया, इस वारुस ने सुलही खान दे पती जे सूलभी खान नाल गंड तरूप कीती, वह व्यास दर्या कोल रुक्या होया सी कीतन खा नू लैके उस दा सरची नकल ते हेहर पिंडन लागे ताल दे दरबार बना तरया, जो किसे कारण पूरा ना हो सक्या, गुरु साहिब जी दवारा तरन तारन साहिब दे स्थान ते कुष्ट आश्रम बनाया, ता इस ने वी तरन तारन तो तिन मेल दी वित ते ताल बना लिया, इस दे नाल ही यह परचार किता की इस ताल वीच नहातियां सारे दुख दूर हो जान दे हन, संकता इसे समय तक पिथे दियां कोजियां चाला तो पाली पांथ जानू हो चुकियां सन, शिरी गुरु अरजन साहिब जी ने गुरु गद्दी दे विराजमान होन दे समय तो ही सारे आरंबे उसारे कंमा नू संपोरण करना अरंब किता सी गुरु साहिब जी ने शिरी हर मंदर साहिब नू संपोरण करवाऊं दे नान नाल शिरी संतोकसर साहिब दी उसारे वी करवाई मसंद प्रथाता शिरी गुरु रामदा जी वेले स्थापित हो चुकी सी प्रन्तु इस दे नाली आपने दस्वंद प्रथा दी स्थापना वी किती जलंदर दे सुबे अजीम खान दी बेनती मन के आपने दो आब्बे विचकरतार पुर्वसाया 1595 इश्वी वी सक्त ओड लग गई पाने दी बहुतात लेई छे हरटा वाला खूर लगवाया शिरी अम्रिसर नजदे गुरु द्वारा शिरी छे हरटा साइब हजे वी इस दी अगवाई परदा है बाल हर गोविंद जी दे जनम दी खुशी वीच आप जी ने गोविंद पूर नगर वसाया जो बाद वीचे शिरी हर गोविंद पूर दे ना नाल पर चलित होया 1597 में इश्वी वीचे काल पै गया काल कारण बिमारियां फैल गई या गुरु सहिब जी लाहोर पहुंचे दसवंद दुखियां दे दुख वंडाउन ले खर्च कीता जदो अकबर बाच्छा नुँ इस बारे पता लगाता उसने गुरु सहिब जी दी सिफारश अते मामला माफ कर दीता गुरु सहिब जी ने सब तों मुख यतन प्योदादे तिवे खजाने पाव गुरु सहिब जी दुवारा रची बाणी अते उना दुवारा इकत्र किती गई बाणी नुँ इकठी कर आद शिरीगरंत सहिब जी नुँ संपादन करंदार निरना लेया यह सारी बाणी निरन्तर पहले गुरु सहिब आन तो लिखत रूप वीच अगलेरियां पाच्छाईयां तक पहुंची सी शिरीगुरु अमरदाजी ने विसिक संगता नुँ कच्छी बाणी तो सुचेत किता सी प्रन्तु शिरीगुरु अर्जन सहिब दे समय पिर्थिया ते उस दे पुतर महरबान ते आपनी बाणी रचनी शुरू कार दित्ती सी उसने गुरु सहिब जी दी नकल ते ही शबद दे आंत वीच नानक पद दी वर्तोवी आरंपकर नानक दास आद लिखना शुरू कार दित्ता सी उस दी इस चाल ने संगता नुँ पुलेख वीच पा दित्ता सची बाणी दे संपादन कारज नु संपोरन करन ले गुरु सहिब जी ने शिरी रामसर सहिब दे रमनीक स्थान नु चुनिया इत्वे आप जी ने पाई गुर्दा जी नु लिखारी बना इस कामन नो संपोरन करवाया शीरी गुरु गुरंत सहेब जी वीच सब तो जादा बाणी शीरी गुरु अर्जन सहेब जी दी है आप जी ने कुल 228 शब्र तीरागा वीच उचारे आप दी रची बाणी वीचों शीरी सुखमनी सहेब एक जही रचना है जो बहुत ही सरल पाशा वीच रची गई है शीरी गुरु अर्जन साहेब जी ने 1604 इश्विन आद शीरी गुरु गुरंत सहेब जी नो संपॉरुन करवा इस ता पहला परकाश शीरी हरमंदर साहेब विज़ करवाया अधे बाबा बुड़ी नो पहले गुरंती निङुक्ट किता जदों अजे आद शीरी गुरु गरंथ सहब जी दी संबादनां दा कम जारी सीता उस समय गुरु कारदे दोखिया ने अकबर पास शिकायत किती की शीरी गुरु अरजन देव जी वलों एक अजेहा गरंथ त्यार किता जा रहा है जिस विच हिंदु अवतारां अते मुसलिम पेगंबरां तेपीरां दी निंदा किती गई है परन्तु बादशा ने जदों खुद इस विचों शब्द सुनेता उहा बहुत परसन होया उसने इस महान गरंथ ले डुगी परशंशा दा प्रगटावा किता गुरु साहिब जी ने जमीदारां दिया ओकड़ा नू बादशा दे सामने रख्या जिस दे फल्सवरू अकबर ने उना दे मामले दा कुझ हिसा माफ कर देता गुरु साहिब जी दे उपदेश अते अध्यातम प्रविर्ती दा अजेहा मिकनाती सी प्रभाव सी की जो वी आप दे दर्शनान ले आऊंदा बस आप दा ही मुरीद हो जानदा अनेका हिंदू अते मुस्लमान सिक तरम नो सविकार कर रहे सन प्रन्तु कटडवादियानो इह सब चंगा नहीं सी लगरिहा इसलाम तरम दी सूफी पदती नाल संबंदित नक्ष बंदी सिल्सले वाले इस नो इसलाम दे पतन नाल तुलना कर रहे सन कटडवादि ब्रामणी श्रेलनी अत विरोधी सी की सिक तरम वरन विवस्था देव पूजा अते अवतार वाद दी था संगत ते पंगत नो समाज दा अटूट अंग बना रहा सी अकबर बादशा सोलन सो पंच इश्वी वीच अल्ला नो प्यारा हो गया अते उस दा पुतर जहांगेर बादशा बनिया तकत नशीन हुंदिया ही उसने बादा किता कि उह हैंदुस्तान वीच इसलाम मुस्थापित करेगा जहागेर दे पुतर खुसरो दी बगावत समय उस दे कन्ना विच पाया गया कि शीरी गुरु अर्जन साहिब जी ने खुसरो दी मदद किती है आते उसनो केसर दा टिका लाया है इस ते गुरु साहिब जी नो गिर्फतार करन दा हुकम दिता गया इस इरादे दा ब्यान उ उसने आपनी सैव जीवनी तुजक यी जहागीरी विच भी किता है खुसरो जेकर कदे गुरु साहिब जी नो मिल्या भी होवेगा ता उह उना सब आदमिया दी तरह सी जिस तरह कोई होर उना पास गया होवेगा जा जो उखे समय माँ पुर्खा पास जान दे हन जहांगीर जदो आपने बागी पुतर दा पिछा करदा होया आगरे तो लाहोर पुजा ता रस्ते वीच उसने उना सब नू सजा दिती जिना बारे खुसरो दी साहता करन जा उस दे कारज वीच कोई दिलचस्वी रखन दी खबर मिली सी इस गाल दी गवाई इस तों पता लग दी है क शेख नजाम थने सरी ने खुसरो दे हक वीच दुआ पड़ी इस गाल दा पता जागीर नू थाने सर वीच ही लग गया सी इस बाबत उ है आप तुजक वीच लिखता है मैं खवाजे नू सफर खर्च दे के मक्के तो मक्के नू तोर दिता होरना नाल बहुत सक्त सलूप कर अर्दयां होयां मोत तक दियां सजावा दितियां गईयां यह गाल ऐसंबव है कि जहांगीर गोविंदवाल दे रस्ते आया होवे जदों की गुरु साहिब जी भी गोविंदवाल हन अते उसनों ब्यास तो लैके लाहोर तक यह खबर ना मिली होवे कि शीरी गुरु दे दोखियां दी कोई कमी नहीं सी इस गल तो साफस्पस्ट होंदा है कि गुरु का अर्दे दोखिया ने मिली पगद नार्गुbuilt साहब नों फसाउंदा यहतन किता जिसीचव उह सफल रहे गुरु साहिब जी नों चंदु-शाहर दे स्पॉर्द किता गया गुरु लेग विज उबालया गया इस नाल आव दे शरीर ते वड़े वड़े चाले पैगे उपरंत गुरु सहीब जी नू होर दुख देन लेई गरम लाल पे चाले नाल परे शरीर नू रावी दे ठंडे पाणी विज पा दिता जिस नाल उए चाले फट गे अते गुरु सहीब जी दी शहादत बादशा जागीर अते सिक तरम दे दूखिया अते अचारा ते जुलम दे विरोध एक शांत में जित वी सी गुरु सहीब जी दी शहादत वीचो इनकलाब ने जनम लेया गुरु शहीद प्रंपरा ने नितानिया ते निमानिया वीच तान ते मान पैदा कर दि अते सदियां दे लिताडे होए मनुख वीच आतम विश्वास दी वी शमानों रोशन किता गुरु सहीब जी दी शहीदी ने गुर्मत दे उस लुकेत आर्मिक जजबे नों रूपमान किता पविक वीच इतिहास दा हिस्सा बन के रोशन करना से गुरु सहीब जी तरम दे खातर असहते अकहे कस्ट चहेल दे होए वी तेरा किया मीठा लागय उचार दे होए अकाल पुर्ख दे चरना विच जा बिराजे यह साका सोला सो छे इश्वीनू लाहोर शहर विच खे वापरिया करिदा बुर्ण स्टोर करिदाल थे वापरिया यह रहा होए नहां के रुछ टिए तरम झाल आसे एकाल पुर्णार कियालओ घूजा संटना भी तरम लाही तो